Hello dear children, today we are going to solve practice set 1.2 class 8 maths. Question number 1, show the following numbers on a number line. Draw a separate number line for each example. First example दिया गया है three upon two, five upon two, minus three upon two. अभी यहाँ पे जो rational number है वो हमें number line पे शो करने हैं। तो फर्स्टली हमें क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ करनी है इस प्रकार से। इस प्रकार से हमने यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ किया है। अभी इस लाइन का हमने यहाँ पे सेंटर पॉइंट लिया है, यहाँ से लेके यहाँ तक 16 जो नंबर है यहाँ तक हमने काउंट किया है और 16 का जो मिडल पॉइंट है, सेंटर पॉइंट है, 8 पे हमने नोट डाउन किया है। यहाँ पे ये सेंटर पॉइंट मिल गया, यहाँ पे 0 नोट डाउन किया है। अभी हमें यहाँ पे ये जो नंबर्स है ये number line पे शो करने हैं। तो फर्स्टली यहाँ पे इसका डिनोमिनेटर क्या दिया गया है, 2 दिया गया है, इसलिए हमें दो पॉइंट्स के बीच कितनी लाइंस खींचनी होगी वो हमें पता नहीं है। तो firstly 2 minus one equal to 1, यानी दो पॉइंट्स के बीच हमें 1 लाइन ड्रॉ करनी है। तो फॉर एग्जाम्पल अभी 8 नंबर पे हमने यहाँ पे नोट डाउन किया था, 1 1 सेंटीमीटर का डिस्टेंस यहाँ पे नोट डाउन करना है इस प्रकार से, 11, 12, 13, 14, 15 इस प्रकार से। लेफ्ट हैंड साइड भी सेम 1 1 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेना है। अभी ये हो जाने के बाद हम यहाँ पे 0 के राइट हैंड साइड को पॉजिटिव नंबर राइट डाउन करने वाले हैं और 0 के लेफ्ट हैंड साइड को निगेटिव नंबर्स राइट डाउन करेंगे। अभी ये हो जाने के बाद यहाँ पे कितनी लाइंस हमें खींचना है दो पॉइंट्स के बीच, यानी 0 और 1 के बीच कितनी लाइंस चाहिए हमें, 1। तो यहाँ पे सेंटर में, दोनों के सेंटर में हमने यहाँ पे नोट डाउन किया, यहाँ पे दोनों के सेंटर में इस प्रकार से हमें 1 लाइन ड्रॉ करनी है दो नंबर के सेंटर में। लेफ्ट हैंड साइड भी उसी प्रकार से 1 लाइन ड्रॉ करनी है दो पॉइंट्स, दो पॉइंट्स के बीच में। अभी यहाँ पे फर्स्ट नंबर है थ्री अपॉन टू, तो थ्री अपॉन टू जो नंबर है वो पॉजिटिव नंबर है, इसलिए हम राइट हैंड साइड को उसे फाइंड आउट करेंगे। तो फर्स्टली 0 को छोड़ देना है, यहाँ पे one upon two, two upon two और यहाँ पे ये जो पॉइंट्स मिल गया इसको नोट डाउन करना है थ्री अपॉन टू। नेक्स्ट है फाइव अपॉन टू, फिर से काउंट करना है, 0 को छोड़ देना है, one upon two, two upon two, three upon two, four upon two और ये जो नंबर है ये है फाइव अपॉन टू।
यहाँ पे five upon two. Next number है माइनस थ्री अपॉन टू। तो फिर से ये निगेटिव नंबर है तो जीरो के लेफ्ट हैंड साइड, तो यहाँ पे minus one upon two, minus two upon two, minus three upon two. ये जो पॉइंट है ये है माइनस थ्री अपॉन टू। इस प्रकार से हमें number line पे ये पॉइंट्स शो करने हैं। सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं। सेकंड एग्जाम्पल में दिए गए हैं numbers seven upon five, minus two upon five और माइनस फोर अपॉन फाइव। अभी फिर से हमें सेपरेट number line ड्रॉ करनी है, तो हम इस प्रकार से उसको ड्रॉ करेंगे। देखो जीरो से लेके सिक्सटीन तक के नंबर्स हमें देखने हैं। इस प्रकार से जीरो से लेके यहाँ से लेके हमने यहाँ तक सिक्सटीन तक पॉइंट्स लिए हैं। दोनों साइड करना है हमें एरो। उसके बाद ये जो दोनों पॉइंट्स है, दोनों पॉइंट का सेंटर पॉइंट ले लेना है। यहाँ पे एट पे आ गया सेंटर पॉइंट, इसको लेबलिंग कर देना है यहाँ पे जीरो। अभी इसका डिनोमिनेटर क्या दिया गया है, फाइव दिया गया है। तो अभी दो पॉइंट्स के बीच कितने लाइंस होनी चाहिए वो हम फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे डिनोमिनेटर है फाइव, फाइव माइनस वन किया तो आंसर मिल गया हमें फोर। यानी दो पॉइंट्स के बीच, दो पॉइंट्स यानी क्या, जैसे यहाँ पे टू है और यहाँ पे है नंबर थ्री, तो ये दो पॉइंट्स हो गए। दो पॉइंट्स के बीच कितनी लाइंस होनी चाहिए, फोर, वन टू थ्री फोर। इस प्रकार से हमें ड्रॉ करना है। तो हमें क्या करना होगा, जीरो से लेके हमें डिस्टेंस लेना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे नोट डाउन करेंगे, यहाँ पे टेन तक, यहाँ पे ट्वेल्व, यहाँ पे फोर्टीन, टू टू सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेना है। इस प्रकार से हमने टू सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लिया है। अभी यहाँ पे जीरो था, यहाँ पे positive numbers one two three four, यहाँ पे minus one, minus two, minus three और माइनस फोर। अभी दो पॉइंट्स के बीच कितनी लाइंस ड्रॉ करनी है हमें, फोर। तो यहाँ पे one two three four, one two three four, one two three और फोर, वन टू थ्री और फोर। उसी प्रकार से left hand side one two three और फोर, वन टू थ्री फोर, यानी दो पॉइंट्स के बीच हमें फोर फोर लाइंस ड्रॉ करनी है इस प्रकार से। अभी ये हो जाने के बाद फर्स्ट नंबर हमें फाइंड आउट करना है सेवन अपॉन फाइव। तो अभी ये पॉजिटिव नंबर है इसलिए जीरो के राइट हैंड साइड को वो मिल जाएगा। तो यहाँ पे जीरो को छोड़ देना है। One upon five, two upon five, three upon five, four upon five, five upon five, six upon five और यहाँ पे मिल गया हमें सेवन अपॉन फाइव।
नेक्स्ट पॉइंट है माइनस टू अपॉन फाइव, ये निगेटिव नंबर है तो जीरो के लेफ्ट हैंड साइड को मिल जाएगा। तो यहाँ पे जीरो को छोड़ दिया, माइनस वन अपॉन फाइव और ये नंबर मिल गया minus two upon five. Next number है माइनस फोर अपॉन फाइव, तो अभी यहाँ पे माइनस टू अपॉन फाइव हो गया, माइनस थ्री अपॉन फाइव और ये पॉइंट मिल गया हमें माइनस फोर अपॉन फाइव। इस प्रकार से हमें दो पॉइंट्स के बीच कितनी लाइंस ड्रॉ करना है वो इम्पोर्टेंट है। ये यदि आपको समझ गया तो आप आसानी से ये जो rational number है इस number line पे शो कर सकते हैं।
थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं, माइनस फाइव अपॉन एट और इलेवन अपॉन एट। इसी प्रकार से हमने ये number line ड्रॉ की है। यहाँ पे सेंटर पॉइंट मिल गया था हमें, यहाँ पे जीरो लेबल कर दिया है। अभी यहाँ पे डिनोमिनेटर क्या दिया गया है, एट। तो अभी दो पॉइंट्स के बीच कितनी लाइंस होनी चाहिए, तो क्या करेंगे, eight minus one equal to seven, यानी जो दो पॉइंट्स है यहाँ से लेके यहाँ तक, कौन से भी दो पॉइंट्स, ये दो पॉइंट्स के बीच हमें कितनी लाइन चाहिए, सेवन। जैसे यहाँ पे वन और टू है तो वन और टू के बीच में seven line, one two three four five six seven, इस प्रकार से हमें ये ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे तो जीरो मिल गया, तो जीरो से लेके हम क्या करेंगे, अभी यहाँ पे मैंने एट पे लेबल कर दिया था सेंटर पे, तो यहाँ पे ट्वेल्व पे करेंगे, यानी nine ten eleven twelve, twelve के बाद थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन और यहाँ पे सिक्सटीन पे हो गया। उसी प्रकार से यहाँ पे फोर और यहाँ पे जीरो पे, इस प्रकार से। अभी यहाँ पे पॉजिटिव नंबर वन और यहाँ पे टू, यहाँ पे निगेटिव नंबर माइनस वन और यहाँ पे माइनस टू। अभी जीरो और वन के बीच कितनी लाइंस चाहिए हमें, seven, one two three four five six seven. One और टू के बीच seven line, one two three four five six seven. उसी प्रकार से left hand side seven lines, one two three four five six seven. Minus one और माइनस टू के बीच में one two three four five six seven. अभी फर्स्ट नंबर हमें शो करना है माइनस फाइव अपॉन एट, तो निगेटिव नंबर है तो जीरो के left hand side minus one upon eight, minus two upon eight, minus three upon eight, minus four upon eight, minus five upon eight, ये नंबर मिल गया है यहाँ पे माइनस फाइव अपॉन एट। अभी शो करना है इलेवन अपॉन एट, तो ये पॉजिटिव नंबर है तो जीरो के राइट हैंड साइड, तो जीरो को छोड़ देना है यहाँ पे one upon eight, two upon eight, three upon eight, four upon eight, five upon eight, six upon eight, seven upon eight, eight upon eight, nine upon eight, ten upon eight और यहाँ पे मिल गया ये पॉइंट इलेवन अपॉन एट।
इस प्रकार से हमने यहाँ पे थर्ड एग्जाम्पल भी कंप्लीट कर लिया। फोर्थ एग्जाम्पल देखते हैं, थर्टीन अपॉन टेन और minus seven seventeen upon ten. यहाँ पे इस प्रकार से लाइन ड्रॉ कर ली है, उसका सेंटर पॉइंट हमने ड्रॉ कर लिया है। यहाँ पे देखो 16 सेंटीमीटर की ये लाइन ड्रॉ की थी, उसका सेंटर पॉइंट यहाँ पे 8 पे मैंने नोट डाउन किया है। अभी यहाँ पे 0 से लेके जो पॉइंट्स हमें मिलने वाले हैं 1 2 3 4, वो दो पॉइंट्स के बीच में हमें कितनी लाइंस ड्रॉ करनी है। तो यहाँ पे डिनोमीटर दिया गया था 10, तो 10 माइनस 1 किया तो 9, यानी दो पॉइंट्स के बीच हमें 9 लाइंस चाहिए। तो हम क्या करने वाले हैं, अभी यहाँ पे 8 से लेके 12 तक यहाँ पे नोट डाउन करेंगे, 12 से लेके 16 तक, उसी प्रकार से यहाँ पे 4 तक और यहाँ पे 0 तक। इस प्रकार से हमने नोट डाउन किए हैं पॉइंट्स। यहाँ पे पॉजिटिव पॉइंट 1 और 2, यहाँ पे निगेटिव पॉइंट माइनस वन माइनस टू। अभी दो पॉइंट्स के बीच यानी 0 और 1 के बीच कितनी लाइंस चाहिए हमें, 9 लाइंस। तो इस प्रकार से ड्रॉ करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9। उसी प्रकार से 1 और 2 के बीच में 9 लाइंस, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। 0 और माइनस वन के बीच 9 लाइंस, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। माइनस वन और माइनस टू के बीच 9 लाइंस, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। इस प्रकार से हमने यहाँ पे लाइंस ड्रॉ किए हैं। अभी फर्स्ट नंबर शो करना है थर्टीन अपॉन टेन, तो 0 के राइट हैंड साइड को हमें थर्टीन अपॉन टेन नंबर मिल जाएगा। 1 upon ten, 2 upon ten, 3 upon ten, 4 upon ten, 5 6 7 8 9 10, ten upon ten, eleven upon ten, twelve upon ten और यहाँ पे ये पॉइंट मिल गया हमें थर्टीन अपॉन टेन। अभी यहाँ पे नंबर फाइंड आउट करना है, निगेटिव नंबर है माइनस सेवनटीन अपॉन टेन, तो 0 के लेफ्ट हैंड साइड को यहाँ पे minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight, minus nine, minus ten, minus eleven, minus twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. यहाँ पे ये जो नंबर मिल गया वो है माइनस सेवनटीन अपॉन टेन। इस प्रकार से यहाँ पे ये जो दोनों नंबर है इस प्रकार से हमने number line पे शो किए हैं। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं, observe the number line and answer the following questions. यहाँ पे number line दी गई है, यहाँ पे number line पे 0 और 1 के बीच 3 लाइंस ड्रॉ की गई है, 1 और 2 के बीच 3 लाइंस ड्रॉ की गई है। उसी प्रकार से 0 और माइनस वन उसके बीच भी 3 लाइंस ड्रॉ की गई है।
अभी यहाँ पे थ्री लाइंस ड्रॉ की गई है, इसका मतलब हमें यहाँ पे जो rational number मिलने वाला है उसका डिनोमिनेटर फोर होगा, क्योंकि यहाँ पे थ्री लाइंस ड्रॉ की गई है। तो यहाँ पे जीरो और वन के बीच फोर पार्ट्स बन रहे हैं, यहाँ पे वन टू थ्री और यहाँ से लेके यहाँ तक फोर, इस प्रकार से। अभी फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which number is indicated by point B. अभी ये जो पॉइंट बी है कौन सा नंबर इंडिकेट कर रहा है वो हमें फाइंड आउट करना है। तो अभी इसका डिनोमिनेटर क्या है, फोर है, ये ध्यान में रखना है। अभी यहाँ पे जीरो है, जीरो के बाद minus one upon four, minus two upon four, minus three upon four, minus four upon four, minus five upon four, minus six upon four, minus seven upon four, minus eight upon four, minus nine upon four और यहाँ पे माइनस टेन अपॉन फोर। तो राइट डाउन करेंगे यहाँ पे बी जो पॉइंट है वो कौन सा नंबर इंडिकेट कर रहा है, minus ten upon four, indicated by point B. Second example देखते हैं question, which point indicate the number one three upon four. अभी यहाँ पे ये मिक्स फ्रैक्शन दिया गया है, इसको प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देते हैं। तो four multiply by one plus three upon four equal to four plus three upon four equal to seven upon four. इस प्रकार से यहाँ पे ये प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो गया। अभी यहाँ पे number line पे सेवन अपॉन फोर कहाँ पे मिल रहा है, ये पॉजिटिव नंबर है तो फाइंड आउट करना है। यहाँ पे जीरो के right hand side one upon four, two upon four, three upon four, four upon four, five upon four, six upon four और यहाँ पे मिल गया हमें सेवन अपॉन फोर। कौन सा पॉइंट इंडिकेट कर रहा है, पॉइंट सी। तो यहाँ पे राइट डाउन करेंगे पॉइंट सी, यानी seven upon four is indicated by point C. Next देखते हैं, state whether the statement the point D denotes the number five upon two is true और फॉल्स। अभी देखो यहाँ पे पॉइंट डी दिया गया है, अभी सी जो पॉइंट है वो डिनोट कर रहा है सेवन अपॉन फोर, यहाँ पे eight upon four, nine upon four और टेन अपॉन फोर, यानी जो डी पॉइंट है वो कौन सा नंबर डिनोट कर रहा है, डी पॉइंट डिनोट कर रहा है टेन अपॉन फोर। यदि दोनों नंबर को टू से डिवाइड कर दिए तो यहाँ पे हमें नंबर मिल जाएगा फाइव अपॉन टू, यानी डी जो पॉइंट है वो फाइव अपॉन टू को भी डिनोट कर रहा है। टेन अपॉन फोर है, इसका शॉर्ट फॉर्म बन गया फाइव अपॉन टू, यानी ये जो स्टेटमेंट है ये क्या है, ट्रू है। इस प्रकार से यहाँ पे हम राइट डाउन कर सकते हैं। इस प्रकार से आज हमने practice set 1.1 कंप्लीटली सॉल्व किया है। आज का वीडियो कैसा लगा वो कमेंट करके बताना। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। Thanks for watching this video.